अध्य दोस्ते मेरे YouTube चैनल श्रीविंक टेश्वेरा आर्ट में आपका स्वागत है चलिया आज हम गाजर का हलवा बनाते हैं वैसे तो गाजर का हलवा सब बनाते हैं सोचेंगे कि इसमें खास क्या है बस इसमें खास यह है कि बिना घिसे और बिना खोवे के और बिना दूद कि भी हल्वा बनता है जैसे आप रवा का हल्वा बनाते हैं सिर्फ घी से उसी तरीके से हम गाजर का हल्वा जो बनाने वाले हैं आसान तरीके से और बिना मेहनत के कम समय में कैसे बना सकते हैं देखते हैं चलिए और जब यह बनता है तो इसका structure ऐसा दिखता है पुरा गाजर का हरवा जैसे आप बनाते हैं घसबर उसी इस तरीके से दिखने में यह दिखाए देता है जो चलिए फिर देखते हैं इसके आगे के इंग्रीडियंस क्या-क्या है मैं आपको दिखाने जा रहे हूं इसके इंग्रेडियंट्स हैं मलाई, ड्राइ फ्रूट्स, गूड, गाजर, घी घी देखें कितना दानेदार और बड़िया दिख रहा है ये भी घर का बना हुआ है और इसमें पैनिला एसेंस भी आड़ करना है जो मैं इसमें दिखाने ही पाई हूँ मैं डिरेक गाजर हलवे में डालने वाली हूँ तो चलिए आगे बढ़ते हैं इसके आगे का प्रॉसेस के लिए गाजर को साफ करके कट किया था और मैंने हाफ बॉयल किया है मैंने थोड़ा सा ज़्यादा पानी ले लिया है चान कर मैंने इसका जूस बना दिया मैश करना है आलू मैशर से आप मैश कर सकते हैं या कल्ची से भी कर सकते हैं और मैंने इधर गूड का चाशनी बनाए यह घर का गूड है तो हमें थोड़ा सा लगा कि कुछ कछड़ा जैसा लगा तो मैंने उसे चाशनी बनाकर चान ले लिया है छान लिया है अब इसके बाद चाशनी जैसे गाड़ा चाशनी बन गया है इसे हम गाजर के इसमें डालेंगे जो पकेवी गाजर थे उसमें हमने इस चाशनी को एड़ कर दिया तो ये इस तरीके से बन गया है ड्राइ फ्राइ हो चुका है ज़से आप देख सकते हैं कितना बज़े से अब मैं इसमें मलाई एड़ कर रही हूं मलाई आप अपना स्वाद के अंसर यूज़ कर सकते हैं जैसे मैंने तीन किलो गाजर के लिए मैंने आधा बहुत से ज्यादा मलाई लिया हुआ है और उसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं मलाई डलने के बाद हमारा कुछ इस तरह के से आया फिर मैंने इसमें घी एड़ किया है गीड अपने स्वाद के अनसर घी जादा भी डाल सकते हैं या कम भी इसे जो शाइनी लुक आता है बहुत ही प्यारा शाइनिंग आ रहा है अब देखिए पूरा फ्राई हो गया अच्छे से अब इसमें हम मलाई डालने के बाद कुछ इस तरीके का हमारा हर्वा तैयार हो गया है आप मैगजिन शक्तर कहीं आतीं ज्यादा देखा होगा कोई भी है बट गूड हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है तो मैं कोशिश करती हूँ नानी और दादी लोग जैसे दूद के साथ बहुत सारी बैटीज बनाते थे या मलाई डालकर तो गूर ज्यादा यूज होता था तो मैं अभी इसमें गूड डालके ही बनाई हूँ यह हुआ अब हम इसमें एचिंज आड कर लेते हैं कि अधिक हल्वा में आपने अचिंज का टेस्ट अभी तक नहीं किया होगा इस बर यह नए तरीका के हल्वा बनाकर खाई यह बहुत बढ़िया देगा सभी इलाइचिक और लाग की बनाते हैं बट छोड़ा सा हट के बनाकर कोई चीश खाया तो मुझा आता है फैनिला एस संस के साथ ही यह बहुत बढ़िया स्वादिस्ट हल्वा बनकर है हमारा हल्वा बनकर रड़ी हो देखें कितना प्यारा लग रहा है यह हो गया हम इसे सर्व करने के लिए डेकरेट कर लेते हैं ड्राइफ रोट से आप काजो किश्मिश बादाम जो भी ड्राइफ डालना चाहिए आप डाल सकते हैं आपके टेस्ट के अनसर मैं इसमें काजो और बादाम ली हूँ आप चाहते हो पूरे हल्वे में डाल सकते हैं यह हल्वा खाने के लिए तयार है आप इस वीडियो को देखकर बहुत आसान तरीके से बनाएए अपने रिश्यद